हेलो दोस्तों, हिंदी मिरर पर फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो का जो कंटेंट है UPHESC की ASSISTANT PROFESSOR की तैयारी चल रही है हिंदी मिरर की तरफ से। तो हिंदी मिरर जो आज ASSISTANT PROFESSOR की तैयारी के लिए आपके लिए अर्थव्यवस्था, सभी को पता है अर्थव्यवस्था आपका टॉपिक है। और ये टॉपिक जो आपका है कौन सी यूनिट में से है मालूम है ना आपको? ये आपकी सिक्स यूनिट में से है। सिक्स यूनिट में आपके दो टॉपिक हैं, एक तो आपकी भारतीय अर्थव्यवस्था है, दूसरा आपका भारतीय संविधान से संबंधित वहाँ पर प्रश्न बनेंगे। चलिए देखते हैं, हम इसका दूसरा टॉपिक लेकर आए हैं अर्थव्यवस्था, और इसमें आपके 55 क्वेश्चंस और 55 के 55 क्वेश्चंस बहुत ही महत्वपूर्ण है। लेकिन एक चीज़ पहले क्लियर कर देते हैं कि अर्थव्यवस्था में क्या है, आंकड़े इधर से उधर होते रहते हैं। अब आपका पेपर जो है मई जून में होना था, अब ये जाकर अक्टूबर में हो रहा है। इतने इतने दिनों में तो काफ़ी आंकड़े भी चेंज हो जाते हैं। तो ये जो आपका कंटेंट है नया ही है, जुलाई से अगस्त तक का है। अब सितंबर अक्टूबर से अगर क्वेश्चंस बनते हैं तो उसके लिए आपको थोड़ा और करंट में जाना पड़ेगा, तो इसलिए मैंने पहले ही क्लियर कर दिया। लेकिन 55 क्वेश्चंस हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, इनको ज़रूर देखिए, यहाँ से प्रश्न आपके ज़रूर बन सकते हैं। 55 क्वेश्चन में क्या होगा, आपको 50 क्वेश्चंस के आंसर मैं कराऊंगी, 5 क्वेश्चंस के आंसर आपको खुद सर्च करने हैं और फिर उनको कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। ये 5 क्वेश्चंस मैंने कहा था ना आपके बोनस क्वेश्चंस भी लेकर आ रहे हैं, तो ये 5 क्वेश्चन आपके बोनस क्वेश्चंस में जाएंगे, जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताने हैं। और वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक प्लस एस करते रहिए और हिंदी मिरर के साथ जुड़े रहिए। चलिए करते हैं पहला प्रश्न शुरू। भारत की अर्थव्यवस्था है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, सभी को पता होगा। समाजवादी, पूंजीवादी, मिश्रित या फिर साम्यवादी। तो सभी को पता है कि जो भारत की अर्थव्यवस्था रही है वह मिश्रित अर्थव्यवस्था रही है। अब आते हैं सेकंड क्वेश्चन पर, अर्थव्यवस्था की आर्थिक गतिविधियों को कितने क्षेत्रों में बांटा गया है? दो में, तीन में, चार में या फिर पाँच में। तो जो हमारी अर्थव्यवस्था की आर्थिक गतिविधियां हैं उनको तीन क्षेत्रों में बांटा गया है। अब ये तीन क्षेत्र कौन-कौन से हैं, अब आगे देख लेते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, कृषि, वानिकी, मत्स्य तथा खनन के क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। अभी मैंने जिक्र किया था ना कि तीन क्षेत्र होते हैं, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र, तृतीयक क्षेत्र। तो ये वाले जो हैं क्या होते हैं, ये क्षेत्र होते हैं अर्थव्यवस्था के। लेकिन प्रश्न हमारा क्या बन रहा है कि जो ये कृषि है, वानिकी है, मत्स्य है, खनन किस क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? प्राथमिक में आते हैं, द्वितीयक में आते हैं, फिर तृतीयक में आते हैं। तो तीसरे का आपका जाएगा, ये प्राथमिक क्षेत्र में आते हैं। अब ये प्राथमिक क्षेत्र क्या होता है, द्वितीयक क्षेत्र क्या होता है, तृतीयक क्षेत्र क्या होता है, ये भी आपको मालूम होना चाहिए। चलिए आगे पता चल जाएगा आगे के क्वेश्चंस में। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या जा रहा है। निम्न में से कौन द्वितीय क्षेत्र का भाग है? अब देखिए आपको धीरे-धीरे सारे प्रश्नों के आंसर मिलते चले जाएंगे। लोहा इस्पात उद्योग, विनिर्माण, इलेक्ट्रॉनिक्स या उपरोक्त सभी। तो द्वितीय क्षेत्र में जो जाएँगे ये सभी जाते हैं, लौह इस्पात उद्योग भी, विनिर्माण भी, इलेक्ट्रॉनिक्स भी, ये सब क्या होते हैं, द्वितीय क्षेत्र होते हैं। अब आते हैं तृतीय क्षेत्र क्या है। अर्थव्यवस्था के तृतीय क्षेत्र में किसे शामिल किया जाता है? कृषि को, लोहा इस्पात को, खनन को या फिर सेवा को? तो फिफ्थ का अगर आपने सोचा है डी सेवा को, तो बिल्कुल सही है। अब आपको द्वितीय क्षेत्र में भी पता चल गया कौन से आते हैं और तृतीय क्षेत्र में भी आपको पता चल गया है कौन से आते हैं। चलिए अब आगे चलते हैं। योजना आयोग का गठन कब किया गया था? वैसे तो आपको पता ही है कि नीति आयोग बन चुका है, योजना आयोग, लेकिन योजना आयोग से भी प्रश्न आपके बनेंगे क्योंकि ये रहा है। तो आपको देख लीजिए, इसका आंसर सभी को पता होगा कि 1950 में योजना आयोग का गठन किया गया था। अब आते हैं नीति आयोग पर। नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री, वित्त मंत्री, वित्त सचिव या फिर वाणिज्य मंत्री? तो नीति आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं, सभी ने अपना आंसर बिल्कुल सही लगाया होगा, इसमें तो कोई दो राय नहीं कि ये तो आपको पता ही है। अब आते हैं नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? प्रथम के बारे में पूछा गया है। राजीव कुमार थे, अरविंद पनगढ़िया थे या फिर दीपक मोहंती थे या फिर विवेक देवराय थे। तो ये बिल्कुल ज़्यादा पुरानी बात भी नहीं है और आप लोगों को पता होगा कि अरविंद पनगढ़िया को नीति आयोग का प्रथम उपाध्यक्ष बनाया गया था। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ था? वेरी इंपॉर्टेंट, इसको 99 क्या 100 में मान के चलिए, ये भी 100 में, ऊपर वाला भी नीति आयोग वाला भी 100 में, ये भी 100 में। ये प्रश्न बहुत अच्छे हैं और आपके एग्जाम में बन सकते हैं ज़रूर। तो क्या देखना है, मैं उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ पचपन या उन्नीस सौ साठ। तो राष्ट्रीय विकास परिषद का जो गठन हुआ था वह हुआ था उन्नीस सौ बावन में। प्रथम पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी, इसमें बताना है। तो ये महालनोबिस मॉडल पर, गांधी मॉडल पर, हैरोड डोमर मॉडल पर या फिर नेहरू मॉडल पर बताना है। तो ये थी आपकी दसवें का जाएगा सी, हैरोड डोमर मॉडल पर आधारित थी। बहुत अच्छा प्रश्न है, आपकी ग्यारह योजनाएँ हैं तो कहीं ना कहीं से प्रश्न जरूर पूछा जाता है। आप ये मान के मत चलिए कि बिल्कुल लास्ट वाले का ही आपसे पूछा जाए, कहीं से भी किसी भी योजना का, पंचवर्षीय योजना के बारे में आपसे पूछ सकते हैं। पंचवर्षीय योजना में अवकाश की अवधि कब आई कि जब नहीं बनी है? 1996, 69 या 1980, 83, 1992, 97, 97, 78, 79 या फिर 78। तो अलेवन का जाएगा ए, 1966 से लेकर 1969 तक क्या हुआ, अवकाश की अवधि आई थी।
अब आते हैं रोलिंग प्लान किस पंचवर्षीय योजना में बनाया गया था। प्रश्न मैंने कहा ना 55 प्रश्न है, बहुत ही यूनिक प्रश्न है, पूरी वीडियो के साथ बने रहिए। और अर्थव्यवस्था से संबंधित ये आपके 55 मुझे लगता है बहुत अच्छे प्रश्न जाने वाले हैं। और दूसरी बात, अगर आपको लगता है कि 55 क्वेश्चन सफिशिएंट नहीं है तो एक सेकंड पार्ट और ले आऊँगी मैं अर्थव्यवस्था का आपसे। तो पहले आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि ये आपके लिए सफिशिएंट नहीं है और भी आपको अर्थव्यवस्था की वीडियो चाहिए तो एक और मैं पार्ट बना दूँगी आपका। चलिए देखते हैं रोलिंग प्लान किस पंचवर्षीय योजना में बनाया गया था। पाँचवीं में, छठी में, सातवीं में या फिर आठवीं में। तो बारहवीं का आपका जाएगा बी, छठी में, ठीक है। बारहवीं पंच पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था? 1997 2002 या 2002 से 7 तक या 7 से 12 तक या फिर 12 से 17 तक। तो 13 का आपका बारहवीं जो पंचवर्षीय योजना रही है वह 2012 से लेकर 2017 तक। लेकिन यहाँ से प्रश्न बहुत कम बनता है, ज़्यादातर प्रश्न जो पूछे जाएंगे ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना या फिर छठी पंचवर्षीय योजना, इनमें से ज़्यादा पूछे जाते हैं प्रश्न। भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय की गणना किसने की थी? दादा भाई नौरोजी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, चंद्र सुभाष चंद्र बोस या फिर गोपाल कृष्ण गोखले। तो फोर्टीन का ए जाएगा दादा भाई नौरोजी ने। अब आते हैं राष्ट्रीय आय का आकलन कौन करता है? नीति आयोग, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, वित्त मंत्रालय, फिर वाणिज्य मंत्रालय। तो फिफ्टीन का तो देखो नीति आयोग तो होगा ही नहीं, लेकिन हाँ ये तीनों आंसर आपको कंफ्यूज करने वाले हैं। अगर आपने सोचा इसका बी तो बिल्कुल सही है, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन राष्ट्रीय आय का आकलन करता है। अब आते हैं सिक्सटीन पर, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन का मुख्यालय बताना है। अब कहाँ, एक चीज़ आपको वहाँ पता चल गई, दूसरी चीज़ यहाँ पता चल जाएगी कि मुख्यालय कहाँ है। तो इसका जो मुख्यालय वह दिल्ली में है और होना होना भी चाहिए वहीं पर। चलिए आगे देखते हैं। अब राष्ट्रीय आय की गणना का आधार वर्ष क्या है? 2010 11, 11 12 या फिर 13 14 या 14 या 15। तो इसका जो राष्ट्रीय आय की गणना का जो आधार वर्ष, आधार वर्ष तो सब समझते होंगे ना कि शुरुआत या कुछ भी कह सकते हो आप। 17 का जाएगा बी, 2011 और 12। योजना आयोग द्वारा किस वर्ष आधिकारिक रूप से गरीबी निर्धारण का प्रयास किया गया? योजना आयोग द्वारा किस वर्ष आधिकार आधिकारिक रूप से गरीबी निर्धारण का, तो ये 65 में किया गया या फिर 66 में या फिर 77 में या फिर 80 में। तो 18 का आपका आंसर अगर आपने सोचा है सी 1977 तो बिल्कुल सही सोचा है आंसर। अब आते हैं आगे, भारत में गरीबी का आकलन किस आधार पर किया जाता है? बुनियादी संरचना पर, कैलोरी पर, शिक्षा पर या फिर स्वास्थ्य पर। और ये प्रश्न मोस्टली बनता है अगर आप लगातार फ्लो में या कंटिन्यू आप कंपटीशन देते रहते हैं तो आपको पता होगा ये प्रश्न हंड्रेड परसेंट आता है, ठीक है। और ये आंसर भी आपको बिल्कुल याद हो गया होगा अगर आप देते रहते हैं एग्ज़ाम। और ये प्रश्न अगर नहीं दिया है तो ज़रूर तैयार करें, ये बन सकता है एग्ज़ाम में।
सुरेश तेंदुलकर समिति की रिपोर्ट के अनुसार देश में गरीबी का आंकड़ा कितना है? Twenty two point five percent, twenty two hundred fifty two percent, thirty seven यहाँ पर पॉइंट है, ठीक है, थर्टी सेवन टू परसेंट या thirty eight point two four percent तो बताना है। तो ट्वेंटी का आपका आंसर जाएगा C, thirty seven point two percent, ठीक है। अब आगे देखते हैं आपके प्रश्न में, भारत में कौन सी बेरोजगारी पाई जाती है? बहुत अच्छा प्रश्न है, इजी है, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है बहुत इजी प्रश्न भी हम नहीं कर पाते हैं क्योंकि हम उनको पढ़ते ही नहीं, हम सोचते हैं तो हमें आता है, लेकिन एंड टाइम पर हम उसको भूल जाते हैं। एट ए टाइम उसको क्या होता है, दिमाग से बिल्कुल स्लिप हो जाते हैं और बहुत ईजी भी प्रश्न हमारे हाथ से निकल जाते हैं। तो कौन सी बेरोजगारी पाई जाती है पता होगा आपको। तो ट्वेंटी वन का आपका आंसर अगर आप लगा रहे हैं डी, उपरोक्त सभी, सारी ही बेरोजगारी भारत में है, संरचनात्मक भी है, अदृश्य भी है, मौसमी भी है, है ना, बेरोजगारी ही बेरोजगारी है। स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात भारत में प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा कब की गई थी? 1947, 1948, 1949 या फिर 1950 में। तो जो प्रथम प्रौद्योगिकी नीति की घोषणा की गई थी वह की गई थी वर्ष 1948 में। भारत ने नई औद्योगिक नीति की घोषणा कब की गई थी? ठीक है, ये बताना है यहाँ पर 1985 में, 1988 में, 1991 में, 1995 में। तो जो भारत में नई औद्योगिक नीति की घोषणा हुई थी वह हुई थी 1991 में। देख लीजिए आपका सही गया है क्या। निम्न में से कौन महारत्न कंपनी नहीं है? नहीं है बताना है, ठीक है। O N G O N G C या फिर गेल या फिर B P P P C L या फिर M T N M T N L. तो बताइए कौन सी नहीं है। तो ट्वेंटी फोर का अगर आपने सोचा है डी तो बिल्कुल सही है, बाकी ये आपकी महारत्न कंपनियों में गिनी जाती हैं। राउरकेला ओडिशा इस्पात संयंत्र की स्थापना किसकी सहायता से हुई थी? ये प्रश्न भी मोस्टली एग्जाम में पूछा जाता है, याद करके रखिए इसको। रूस, जर्मनी, ब्रिटेन या फिर फ्रांस। तो ट्वेंटी फाइव का आपका जाएगा भी जर्मनी की सहायता से हुई थी। भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई थी? ये प्रश्न भी मोस्टली पूछा जाता है। नाइन्टी नाइन में लेके चले इसको। वर्ष उन्नीस सौ चौंतीस, वर्ष उन्नीस सौ पैंतीस, वर्ष उन्नीस सौ उनचास या फिर वर्ष उन्नीस सौ पचास। तो ट्वेंटी सिक्स का आपने सोचा है बी नाइनटीन थर्टी फाइव। तो ये तो मुझे लगता है आप लोगों को बिल्कुल रट का रटा हुआ होगा आंसर इसका। केंद्रीय बैंकिंग जांच समिति की सिफारिश पर किस बैंक की स्थापना हुई थी? भारतीय रिजर्व बैंक, भारतीय स्टेट बैंक, इलाहाबाद या फिर पंजाब नेशनल बैंक। तो ट्वेंटी सेवन का अगर आपने सोचा है ए भारतीय रिजर्व बैंक तो बिल्कुल सही सोचा है। आगे आते हैं, भारतीय स्टेट बैंक औद्योगिक क्षेत्र बैंक है, सार्वजनिक क्षेत्र बैंक है, निजी बैंक है या सहकारी बैंक है। तो जो भारतीय स्टेट बैंक है, सभी को इसमें पता होगा कि किस तरह का है, ये सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक है। वर्ष 1980 में कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था? छः का हुआ था, दस का हुआ था, बारह का हुआ था या फिर पंद्रह का हुआ था। तो ट्वेंटी नाइन का आपका बनेगा ए, छः बैंकों का नाइनटीन एटी में राष्ट्रीयकरण हुआ था। भारत महिला, भारतीय महिला बैंक का विलय किस बैंक में कर दिया गया है? जो भारतीय महिला बैंक है उसका किस बैंक में कर दिया गया? भारतीय स्टेट बैंक है, पंजाब नेशनल बैंक में, बैंक ऑफ बड़ौदा में या फिर यूनियन बैंक में। तो थर्टी का अगर आपने सोचा है भारतीय स्टेट बैंक में तो बिल्कुल सही सोचा है। भारत का पहला इस्लामिक बैंक कब स्थापित हुआ या कहाँ स्थापित हुआ? मुंबई में, कोची में, बंगलुरु में या फिर हैदराबाद में। तो थर्टी वन का अगर आप सोच रहे हैं बी कोची में तो बिल्कुल सही है, इस्लामिक बैंक, ठीक है। नाबार्ड बैंक की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत की गई थी? नाइन्टी नाइन में रखे चलिए, नाबार्ड से जरूर क्वेश्चंस बनते हैं एग्जाम में। देख ले चौथी में, पांचवी में, छठी में या फिर सातवीं में, तो बताना है। थर्टी टू का आपका आंसर जाएगा सी, छठी पंचवर्षीय योजना। मैंने कहा था ना कि प्रश्न आपके ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना से और छठी पंचवर्षीय योजना से जरूर बनेंगे और बना है। राष्ट्रीय आवास बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ये भी बहुत अच्छा प्रश्न है। 85 में, 88 में, 1990 में या फिर 1993 में। तो 33 का अगर आंसर सोच लिया है बी तो बिल्कुल सही सोच लिया है। चलिए आगे चलते हैं, नंबर देख लीजिए 33 तक आपके कितने बन चुके हैं, क्योंकि आप लास्ट मोड रिवीजन कर रहे हैं, इसका मतलब समझते हैं ये मैंने टैगलाइन है आपकी कि लास्ट मोड रिवीजन, इसका मतलब ये है कि आप जब आंसर देंगे तो आपको पता होना चाहिए कि आप कहाँ खड़े हैं, अपनी मंजिल के कितने पास हैं, कितने दूर हैं, इससे आपको पता चलेगा, है ना। राष्ट्रीय आवास बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई थी? 1985 में, 88 में, 90 में या 93 में? ये प्रश्न आपका हो चुका है। चलिए देखते हैं 34, भारतीय औद्योगिक वित्त निगम लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? लखनऊ में, मुंबई में, नई दिल्ली में या फिर अहमदाबाद में। तो जो भारतीय औद्योगिक वित्त निगम लिमिटेड का मुख्यालय है वह है आपका नई दिल्ली में। बिल्कुल अच्छा प्रश्न है, नोट डाउन करिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको। भारतीय बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण का मुख्यालय कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में है, चेन्नई में, मुंबई में या फिर हैदराबाद में। ये भारतीय बीमा नियामक विकास प्राधिकरण, ये प्रश्न भी आपका बन सकता है क्योंकि यहाँ से अब प्रश्न काफ़ी बन रहे हैं। तो इसका आंसर हमने 35 लगाया है डी, हैदराबाद में। तो आप इसको देख लिए, आपका मैच हो रहा है नहीं। निक्की किस देश के स्टॉक एक्सचेंज का शेयर मूल्य सूचकांक है? सुना है ना अपने स्टॉक एक्सचेंज का शेयर मूल्य के नाम ये निक्की का बारे में बताना है। इटली का, जापान का, कोरिया का, फिर ताइवान का। तो 36 का अगर आपने सोचा है बी जापान तो बिल्कुल सही, ये निक्की जो नाम है ये जापान का है।
मुंबई का शेयर मूल्य सूचकांक क्या है बताइए? निकी है, डो जॉन्स है, सेंसेक्स है या फिर सेट है? तो देख लीजिए थर्टी सेवन का अगर आपने सोचा है सी तो बिल्कुल सही है। वहाँ का जो सूचकांक है, मूल्य सूचकांक, शेयर मूल्य ये है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। निम्न से कौन केंद्र सरकार के प्रत्यक्ष कर हैं? प्रत्यक्ष कर भी आपको पता होना चाहिए, परोक्ष कर भी आपको पता होने चाहिए, दोनों ही करों के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। तो देखते हैं कि आपका आंसर जाएगा आयकर, उपहार कर, पूंजी लाभ कर, उपरोक्त सभी। तो प्रत्यक्ष कर जो होते हैं आपकी ये सभी हैं, उपहार भी है, आय भी है और पूंजी लाभ का भी है, ये प्रत्यक्ष कर में आते हैं। निम्न से कौन सा कर प्रत्यक्ष कर नहीं है? कुछ तो आपको यहाँ पता चल गया तीन के नाम और कुछ यहाँ पता चल जाएँगे। अब देखते हैं थर्टी नाइन का आपका आंसर जाएगा ए, सीमा कर। सीमा कर जो है प्रत्यक्ष कर नहीं है। सीमा कर किस तरह का कर है बताइए जरा। चलिए आगे चलते हैं। निम्न में से कौन से कर राज्य सरकार के प्रत्यक्ष कर हैं? आप देखिए प्रत्यक्ष कर का आपके तीन क्वेश्चन बन चुके हैं प्रत्यक्ष कर से। तीनों को बिल्कुल रिलेटेड करके आपस में जोड़कर पढ़िए तो आपको ज़्यादा इनके बारे में पता रहेगा। फिर तो बताना है कौन से राज्य सरकार के प्रत्यक्ष कर हैं? भू राजस्व, व्यवसाय कर, रोजगार पर रोजगार पर कर, उपरोक्त सभी। तो फोर्टी का अगर आप आंसर सोच रहे हैं डी उपरोक्त सभी तो बिल्कुल सही है। जो राज्य सरकार के प्रत्यक्ष कर होते हैं भू राजस्व भी होता है, व्यवसाय भी होता है, रोजगार पर भी होता है। भारत में जीएसटी कब से प्रभावी हुआ? एक मार्च 2017 से, एक अप्रैल 2017 से, 25 जून 2017 से, 25 जुलाई 2017 से। याद है डेट आपको? ये जब लागू हुआ था तब सबको पता था, लेकिन अब शायद किसी को याद भी ना हो जीएसटी कब प्रभावी हुआ था। तो 41 का बी हो जाएगा एक अप्रैल 2017 को, ठीक है। अब आते हैं निम्न में से कौन उत्पाद जीएसटी कर स्लैब से बाहर है? जीएसटी के कर स्लैब से मतलब वहाँ कर नहीं लगेगा, पेट्रोलियम, अल्कोहल, तंबाकू या फिर सभी। तो 42 का आपका डी जाएगा। तो ये जो हैं ये उत्पाद जीएसटी के कर स्लैब से बाहर हैं। निम्न में से कौन सी दरें जीएसटी के कर स्लैब की दरों में शामिल है? जीएसटी के कर स्लैब की दरों में शामिल है five percent, eight percent, ten percent या फिर फिफ्टी परसेंट। तो जो ये है कितनी परसेंट है? फोर्टी थ्री का ए, ये फाइव परसेंट है, ठीक है। अब आते हैं भारत का पहला बजट कब प्रस्तुत हुआ था? यानी कि जो बजट बना था पहले और प्रस्तुत हुआ था वह कब हुआ था? तो 1885 में या फिर 1860 में या फिर nine hundred five, sorry nine nineteen five में या फिर नाइनटीन ट्वेंटी में। तो बताना है कि कौन से उसमें हुआ था ये सन में। तो 44 का आपका जाएगा बी, ये हुआ था 1860 में, ना 85 में, ना 195 में, 1920 में, ये हुआ 1860 में। अब आते हैं 45 पर। निम्न में से किसने सबसे अधिक बार बजट पेश किया है? ये भी अच्छा प्रश्न है। जवाहरलाल नेहरू ने, श्रीमती इंदिरा गांधी ने, मोरारजी देसाई ने, डॉक्टर मनमोहन सिंह ने। तो 45 का अगर आपने सोचा है सी मोरारजी देसाई तो बिल्कुल सही, इन्होंने सबसे अधिक बार बजट पेश किया था।
भारत में रेल बजट को आम बजट में कब शामिल कर दिया गया? सिक्सटीन में, सेवनटीन में, फिफ्टीन में या फिर एटीन में? तो जो रेल बजट है उसको आम बजट में शामिल कर दिया गया था 2017 में, है ना। केंद्र एवं राज्य सरकार की वित्तीय व्यवस्था का संबंध है नीति आयोग से, वित्त आयोग से, प्रतिस्पर्धा आयोग से या फिर चुनाव आयोग से। केंद्र एवं राज्य सरकार की वित्तीय व्यवस्था का संबंध बताना है तो 47 का आपका जाएगा बी, वित्त आयोग से, ठीक है। अब आता है चौथवे, जो आपके जो चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे वो कौन है? एन के सिंह, के सी नियोगी, उर्जित पटेल या वाई डी रेड्डी। तो 48 का आपका आंसर जाएगा वाई, why we Reddy, ठीक है। अब आते हैं आगे, औद्योगिक रुग्णता से संबंधित समिति कौन सी है? रेखा समिति, गोस्वामी समिति, भूरेलाल समिति, गायपोरिया समिति। तो जो औद्योगिक रुग्णता है उसकी संबंधित जो है 49 का आपका आंसर जाएगा बी, गौर स्वामी समिति। अब आते हैं किरीट पारेख समिति ने किस क्षेत्र में सुधार हेतु अपनी सिफारिश प्रस्तुत की थी? फ्यूचर, फ्यूचर ट्रेडिंग से, पेट्रोलियम पदार्थों से, वित्तीय क्षेत्र में सुधार हेतु, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो किरीट पारेख समिति थी उसके सुधार हेतु जो सिफारिश की गई थी वह की गई थी पेट्रोलियम पदार्थों से, ठीक है। अब 50 मैंने करा दिए हैं। अब देखिए 51 इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, वीडियो को या पोस्ट करके देखिए। नरसिंह समिति का संबंध किस क्षेत्र से है? राजा चेलैया समिति ने किस क्षेत्र में सुधार हेतु सिफारिश की थी? या स्टैंड अप इंडिया के तहत किन्हें उद्यमशील बनाने का प्रयास किया गया है? प्रधानमंत्री उज्ज्वल योजना का उद्देश्य क्या है? सोलर चरखा योजना का संबंध किस क्षेत्र से है? पांचों ही प्रश्न बहुत अच्छे हैं। वीडियो को पोस्ट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इनके आंसर को ढूंढिए और ढूंढ कर कहाँ शेयर करने हैं आपको, हिंदी मिरर पर ही शेयर करना है कमेंट बॉक्स में। और साथ में क्या करना है आपको, एल बी करना है, एस बी करना है, यानी कि लाइक करना है, शेयर करना है। और साथ में हिंदी मिरर का बेल आइकन नहीं हिट किया तो कर दीजिए, और अगर लाल बटन नहीं दबाया है तो दबा दीजिए, क्योंकि हिंदी मिरर के पास अभी बहुत कुछ है आपके पास आपको देने के लिए। तो बने रहिए हिंदी मिरर के साथ। अभी तक जिनकी तैयारी नहीं हुई है UPHESC के ASSISTANT PROFESSOR की, तो मेरा मानना है कि अगर आप डेली, मैं दो दो तीन तीन वीडियो डाल रही हूँ, बहुत अच्छे से आपकी तैयारी हो जाएगी। तो इसके लिए क्या करना है, बेल आइकन हिट करना है, लाल बटन दबाना है और एल प्लस एस भी करना है। किसके लिए? हमारे लिए नहीं, सबके लिए, जो जिनको भी पेपर देना है ASSISTANT PROFESSOR का, उनके लिए हमें ये काम करना है, जिससे उनका पेपर भी आप ही की तरह बहुत अच्छा जाए। और हिंदी मिरर के साथ बने रहिए, अपना साथ ऐसे ही बनाकर रखिए।